देवास में नौकरी का जहांसा दे कर हजारों रुपए की ठकी करने का मामला सामने आया है ठकी करने वाले लोगों ने नौकरी के नाम पर कई बेरोजगारों को अपना निशाना बनाया है देखे इस रिपोर्ट में देवास में नौकरी का जहासा दे कर बेरुजगारों को नेटवर्क मार्केटिंग के जाल में फसाने का मामला सामने आया है जहासेदारों का शिकार हुए युवक युफ्तियों का कहना है कि देवास DBA डायनमिक बैनिफिशल नाम की एक कमपनी ने पहले तो नौकरी का लालच दिया और फिर पचास हजार ले लेकिन नौकरी नहीं थी घटना का शिकार युवक युफ्तियों ने देवास ठाड़े में शिकायद दर्स कराई है मेरे अकाउंट से कटवाए थे और बाकी 5,000 रुपे कोन पैसे घरवाय थे और बाकी के जो पैसे बचे थे उन्होंने मुझसे मुझे घर बेजा कि आप जाओ जहां पर बैंक अकाउंट है महां से ट्रांसफर करवा और फिर उसके बाद जब पैसे वगर सब दे दिये उसक इनके बाद में इन्होंने हमसे बोला क्या बोले कि आपको डेल वीद फेसन कपड़े का काम है तो आपको ओनलाइन वर्क करना है ओनलाइन आपको डिल करना है कपड़े की तो सर जैसे उन्होंने बोला गया क्या आपकी अकाउंट में 50,000 रुपे रहना चाहिए तब जाके आपको हमारी कमपनी की आईडी मिलेगी तब जाके आप उनलाइन वर्क कर पाऊ गया उसके बाद में में पूछा के सर यसा क्यों होगा इतनी जल्दी पेसे केसे कड़ गए मेरा पचास या रुपे तो क्या बोले आपकी डील हो गई और उसके बाद में मुझे फिर एक कमरे म में अपनी मर्जी से पेसे दिये हैं जब कि ऐसा कुछ नहीं हुआ इन्होंने डरा धंका करके मेरे से वो वीडियो बनाया गया उसके बाद में अगले दिंग फिर बोला क्या बोले कि अब आप जब एक व्यक्ति को जोड़ोगे तब जाके आपको दस्यार रुपे मिलेंग कि अब एक सकता है